बार्निंग मैं आज आपको हमने एक गौबा का प्लांट जो है लैंड में जुमीन में लगा रखा है उसके बारे में बताता हूं जो गंबले में लगाया हो पहले बता चुका हूं ये दोस्तों ये जो देखो फल कैसे लगा है ये हमने तोड़ भी ले नीचे एक दो ये बार्टी मिक्स सा है था इवराटी का ये आगे से लग भी रहे है ये देखिए ये देखा आगे से लग रहे है तो आज हमने तोड़ना था तो हमने क्या जिसको एक बना लेते हैं ये जो जा ये है ये तोड़ना ये है ये ये तोड़ना ये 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 प्लेट में रखो यह मेरे ग्रैंशन को गावा जो है बहुत पसंद है इसलिए हमें तीन पोडेश के लगा रखे हैं दो पोट में हैं और एक यह है तो दोस्तो इसको लगाने का त्रीका जो है बड़ा इजी है हमनी जी अपने छोटा से काड़न है उसमें लगा दिया इसको यह पहुत सिर्फ बेंगर का बेड़ है तो यह शेव ही ने पराना है और इसको जो है साल में ऐसे लगता है दो बर फल लगें क्योंकि फल पढ़ने शुरू हो के दोबरा इसका वेट भी काफी ठीक है और इसकी जो है इसको कीला बहुत पहले तो लगता है नहीं अगर रगे तो बहुत कम लगेगा तो यह सिर्फ सिक्स मन्थ होल्ड है तो मैं जो जितने वी आपको अपना है यह दखाता हूं मेरा परफ़र यह रहता है पिर जो मैंने लगाया है जो मेरा एक्स्पीरिंस आप से जो है तांके आप उसका फैदा ठापाएं और जो आपका पौदा जो हरिष्ट पुष्ट बढ़िया हो तो यह देखो जासे हमने यह फर्स्ट इसका है सेमन मन्थ होल्ड और इतने फाल है हमने लीचे से दो तोड़ वी लिए और यह गी यह कभी तो है चार लगे हुए है तो यह बहुत अच्छा गोवा का जो पेड़ है देखो कैसे हरा परा है तो इसको लगाने का तरीका है इसका जो है एक फुट लंबा खड़ा खोद लो जो टूगाई में थोड़ी सी इसमें गोबर की खाद मिस्ट करके और इसको जो है आप लगा दो और इसको पानी जो है इसकी जूरूर तो आप देते रहो हमने जो गोबी के पेल दगा रखे उसमें है तो उसको खूब पानी जो है तीन चार दिन बार लगता रहेगा और यह जो है खूब अच्छा है इसके पत्ते जो हैं सबसे बड़े रिष्ट मुष्ट पोद्दे के यह हैं कि उसके पत्ते जो होता है किसी वहारी से रहता है दोस्तों एक आपको बेंती है जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करें और शेयर करें ताके और लोग आपके इसका बेनिफेट उठाएं और बेल बटन है ताके हमारी हर वीडियो आपको पहुंची रहें